चलिए शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे कुछ पुराने सामान से जैसे ये दो बाटल हो गए हैं तो ये दोनों बाटल हमारे जो हैं यूज़ के नहीं आ रहे हैं क्योंकि ये ख़राब हो गया था। और ये मैंने ऑनलाइन घड़ी जो मंगाया हुआ था मीशो से तो उसका बॉक्स है तो मैंने इसको भी नहीं फेंका हुआ है। तो बस इसी सब का यूज़ करूँगी और अपने किचन के लिए बहुत ही बेस्ट ऑर्गेनाइज़र बनाऊँगी। दोस्तों, आप लोग भी बनाइएगा ज़रूर, बहुत ही ईजी है और आसान तरीके से बन जाएगा और देखने में भी काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगेगा। ऐसे पे आप इसको फेंक देंगे तो कुछ भी फ़ायदा नहीं रहेगा, बट आप अगर कोई चीज़ बना रहे हैं तो आप उसको कई महीनों तक या सालों तक आराम से संभाल के चला सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं राउंड ले ले रही हूँ और दोनों बाटल का और एक आइसक्रीम का डिब्बा मैं ली हूँ उसका। तो यहाँ पे करने के बाद उसकी मैं कर लूँगी कटिंग और इधर बाटल का जो भाग है आगे का उसको भी हमें कट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं चाकू कर ले रही हूँ गरम और यहाँ पे देखो गरीबों वाला हो रहा है कटिंग। तो पहले तो मैं इसको बुझा लूँगी, उसके बाद इसको मैं गरम कर कर के बाटल के आगे का भाग निकाल लूँगी। तो इस तरह से मैं दोनों भाग को कट करके निकाल लूँगी। तो यहाँ पे मैं कट कर ले रहा हूँ गरम करके। अगर दोस्तों आप लोगों का प्यार सपोर्ट मिलेगा तो मैं जितना भी चीज़ मुझे चाहिए होगा मैं सारा का सारा ले लूँगी। तो यहाँ पे फाइनल में मैंने अलग कर दिया है, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा हार्ड लगा काटने में, क्योंकि हमारी जो चाकू थी वो काफ़ी अच्छी नहीं थी। तो यहाँ पे फाइनल में मैंने अलग कर दिया हुआ है। बाकी जो आइसक्रीम का बाटल था उसको मैं कलर कर दे रही हूँ और वो जो रेड कलर का है उसका मैं कुछ भी नहीं करूँगी, सिंपली ही रखूँगी। तो यहाँ पे वो कलर हो गया है, उसको मैं थोड़ा सा सूखने दे रही हूँ। और इधर मैंने जो निशान लगाया था उसका कट कर लिया। अब इसके ऊपर से मैं वॉलपेपर को चिपका लूँगी। आप चाहो तो इसमें कुछ पेंटिंग वगैरह कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आप लोग अगर इसको ट्राई करेंगे तो मुझसे ज़्यादा बेटर बनाएंगे। तो यहाँ पे जो मैंने निशान बनाया हुआ था यहीं पे इस तरह से करूँगी और करने के बाद नीचे चिपकाती जाऊँगी। तो चलिए इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद बटल भी हमारा सूख चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसके आगे के भाग को हम जो है टेप लेंगे, टेप से अच्छे से इसको चिपका लेंगे। इससे क्या होगा, थोड़ा सा देखने में सुंदर लगेगा। तो यहाँ पे मैं ब्लैक टेप ही यूज करूँगी क्योंकि एक जो आइसक्रीम वाला है हमारा वो ब्लैक है, इसलिए मैं इसका कॉम्बिनेशन बनाऊंगी। तो सॉरी, आइसक्रीम के बाटल से मैं बना रही हूँ कुछ ऑर्गेनाइज़र, तो इस वजह से आइसक्रीम वाले भैया आइसक्रीम बेचने भी आ गए हैं। तो प्लीज़ आप लोग इग्नोर कीजिएगा क्योंकि ये काफ़ी टाइम तक यहाँ पे रहेंगे, तो मैं वेट करती रहूँगी आवाज़ के लिए ना, तो काफ़ी टाइम चला जाएगा। तो यहाँ पे हमारा सेट हो चुका है। नीचे मैंने यहाँ पे इस तरह से ज्वाइन कर दिया हुआ है। तो ये देखिए हमारा प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र किचन के लिए बनके रेडी हो गया है। एकदम से फ्री में सारे चीज़ें आप इसमें रख सकते हैं। तो कैसा लग रहा है आप लोग ज़रूर बताना। तो आप इस तरह से स्पून वगैरह बड़े छोटे कुछ भी रख सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है और काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और इसमें मेरे ना काफ़ी ज़्यादा स्पेस भी है। अगर आप चाहो तो एक दो बाटल और लगा सकते हैं।
तो ये आइडिया आप लोगों को कैसा लगा है? हुआ ना kabad se jugad, जो देखने में भी सुंदर लग रहा है, साथ ही साथ यूज भी हो रहा है। तो चलिए भैया, ये तो हमारा यूज हो गया है, बट जो बाटल के काटने के बाद जो आगे का बचा हुआ था उसको हम कैसे फेंक दें? नहीं फेंकेंगे, चलो उसको भी हम बना लेते हैं कुछ। तो यहाँ पे फिर से हो रहा है जुगाड़, क्योंकि हमारे पास चिपकाने के लिए कुछ है नहीं। तो फिर से मैंने यहाँ पे टेप का लिया सहारा और इस तरह से मैं अच्छे से चिपका के इसको ज्वाइन कर लूँगी और करने के बाद फिर इसको मैं कर लूँगी पेंट। तो चलिए पेंट कर लेते हैं। और इधर जो हमारा सर्कल उसमें से बचा हुआ था उसको भी मैं आरी आरी इस तरह से टेप लगा दी हूँ। तो चलिए अब इसका कर लेते हैं जुगाड़, थोड़ा सा डेंटिंग पेंटिंग कर लिया जाए। तो यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा कलर मैंने कर दिया हुआ है। अब बारी आ गई है झाड़ू के पॉलीथीन की। तो ये देखो, जब नई झाड़ू लेते हैं ना तो इस तरह से पॉलीथीन आते हैं। और सारी मैं थोड़ा सा रुक रही हूँ क्योंकि आइसक्रीम वाले भैया तांडव मचा रखे हैं। तो मैंने यहाँ पे नई झाड़ू मंगाया हुआ था तो उसी का ये पॉलीथीन है। तो कौन-कौन फेंकता है भैया? तो मैं तो इस तरह से रख ही लेती हूँ, क्योंकि मैं झाड़ू लगाने लगती हूँ ना तो मुझे जितने भी कबाड़ दिखते हैं ना सारा काम के ही दिखते हैं। तो मेरे सा-, मेरे साथ तो ऐसा ही होता है, और किसके किसके साथ होता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। क्योंकि मैं जब भी ना कुछ चीज़ फेंकने लगती हूँ ना तो मुझे उसमें ऐसा लगता है कि नहीं ये तो ज़रूर मेरे काम आने वाला है। तो इस तरह से बहुत सारे इकट्ठे हो जाते हैं। तो फ़िलहाल ये जो हमारा साइड का है इसको हम इस तरह से कर लेंगे बीच में। तो बीच में करते हुए पहले तो इसको अच्छे से हाथों से इस तरह से प्रेस कर लेंगे। ये देखिए, तो ये हमारा जो है भाग बीच में आ गया, नहीं तो देखने में गंदा लगता है। तो यहाँ पे अच्छे से मैं हाथों से कर ली हूँ। करने के बाद ये चला गया बीच में, और बीच में जाने के बाद यहाँ पे मैं पतली पतली सी कर लूँगी कटिंग। जो बीच में देखिए निशान बना हुआ है सेम वहाँ तक हमें कटिंग करना है, यानी कि पूरे आधे पे करना है। तो कटिंग हो गया है। अब चलिए इसको हम फ्लावर्स का आकार दे देते हैं। तो इस तरह से हाथों से एकदम से टाइट हमें इसको मोड़ना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से मोड़ते जाना है और इसको एकदम से करना है, नहीं तो आगे पीछे चला जाएगा क्योंकि ये plastic है, खिसक भी सकता है। तो ये देखिए बहुत ही प्यारा सा कलरफुल हमारा जो है फ्लावर्स बन के रेडी हो गया है। तो यहाँ पे मैं स्टेपलर से पहले सिक्योर कर दी हूँ, उसके बाद लगा दी हूँ टेप। यहाँ पे बन चुका है फ्लावर्स। अब जो मैंने सर्कल काटा हुआ था ये सूख चुका है उसका पेंट। अब यहाँ पे मैं छोटे-छोटे से इसमें जो है मोती नग लगा दे रही हूँ ताकि थोड़ी सी चमक आ जाए। तो इसको भी हम रखते हैं सूखने के लिए। देखिए सुंदर लग रहा है ना, बहुत सुंदर लग रहा है। तो यहाँ पे हम इसको चिपकाएंगे। तो उससे पहले ऊपर के भाग को हम कलर कर दे रहे हैं और यहाँ पे इसको हम रख दे रहे हैं चिपकने के लिए। तो जब तक ये सूख रहा है तब तक ये बीच वाला भाग जो हमारा था ना देखने में काफ़ी ज़्यादा सोना लग रहा है, देखो अच्छा नहीं लग रहा है ना। तो चलिए भाई यहाँ भी हम कुछ डायमंड्स चिपका ही देते हैं। तो डायमंड तो पहनने को है नहीं तो चिपका ही देते हैं, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे कलरफुल ली हूँ बीच बीच में हमें एक लाइन लगा देने हैं। तो चलिए लगा लेते हैं और फाइनल में देख लीजिए बहुत ही प्यारा सा हमारा बन के तैयार हो गया है। तो बहुत सुंदर लग रहा है। तो ये सारा मैं फेंकने वाली थी तो मुझे लगा नहीं, फेंकना नहीं है, इससे कुछ बनाना है तो बहुत ही सुंदर है और इसमें कुछ भी आपका नहीं जाने वाला है, सारी चीज़ें आपके घर पे ही रहेंगी। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें अगर हम इसको अगर बेचते भी ना तो मुश्किल से हमें दो चार रुपये लग मिलता। और यहाँ पे दो चार रुपये का हमने जो है बना लिया हुआ है सौ डेढ़ सौ का सामान, जो कि किचन का ऑर्गेनाइज़र अगर आप लेना चाहो, जो स्पून होल्डर्स वगैरह हैं तो आपको सौ डेढ़ सौ में मिलेगा। तो हो गया ना दो सौ रुपये में बेस्ट जुगाड़। तो चलिए आज का हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। अच्छा लगा होगा तो लाइक कर देना और न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए हैक के साथ।